भगवान कृष्ण कहते हैं, तुम्हें जो कुछ करना है वह करो, लेकिन लालच से नहीं, अहंकार से नहीं, वासना से नहीं, ईर्ष्या से नहीं, बल्कि प्रेम, करुणा, विनम्रता और भक्ति के साथ। आपको अपने निर्धारित कर्तव्यों का पालन करने का अधिकार है, लेकिन आप अपने कार्यों के फल के हकदार नहीं हैं। कभी भी अपने आप को अपनी गतिविधियों के परिणामों का कारण न समझें, नहीं निष्क्रियता से जुड़े। मन बेचैन है और इसे नियंत्रित करना कठिन है, लेकिन अभ्यास से यह वश में हो जाता है। व्यक्ति अपने मन के प्रयासों से ऊपर उठ सकता है, उसी मन के प्रयास से वह डूब भी सकता है। अपने अनिवार्य कर्तव्यों का पालन करें क्योंकि कार्रवाई वास्तव में निष्क्रियता से बेहतर है। अपना दिल अपने काम पर लगाओ, लेकिन उसके प्रतिफल पर कभी मत लगाओ। जो मनुष्य कर्म में अकर्म और अकर्म में कर्म देखता है, वह मनुष्यों में बुद्धिमान है। आत्मा न तो जन्मती है और नहीं मरती है। मैं समय हूं, दुनिया का महान विनाशक, और मैं यहां सभी लोगों को नष्ट करने के लिए आया हूं। अपनी इच्छाशक्ति के माध्यम से अपने आप को नया आकार दें, कभी भी स्वयं को आत्म इच्छा से अपमानित न होने दें। इच्छा ही स्वयं की एकमात्र मित्र है और इच्छा ही स्वयं की एकमात्र शत्रु है।